नमस्कार दोस्तों, NORTHPOLE Wealth में आपका फिर से स्वागत है। डिस्क्लेमर के साथ आज एक और वीडियो शुरू करने में जा रहा हूँ। ये एजुकेशनल वीडियो है। आ, इस वीडियो को देख के आप कोई भी पोजीशन बाय और सेल मत कीजिए। आपका पैसा है, आप अपना दिमाग लगाइए। अगर आपका कंसल्टेंट है उससे बात करके डिसीजन लीजिएगा। आज सबसे पहले इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं आज स्टॉक मार्केट में आज का दिन कैसा रहा, आगे मुझे क्या लग रहा है, डेटा देखने से क्या समझ में आता है, आप खुद एनालिसिस कर सकोगे। एफ एफ आई और डी आई के डेटास भी देखेंगे। और हम लोगों ने जो ONGC में पहले एक पोजीशन 79 में बनाई थी, एटी के अराउंड बनाई थी, one zero, one zero two और वन ज़ीरो थ्री में प्रॉफिट बुक किया था, जिसको हमने ऑलरेडी मेरे चैनल में हम लोगों ने डिस्कस किया था। सेल जो हम लोगों ने ट्वेंटी टू रुपीज़ में बाई की थी और उसको हम लोगों ने आ, सेल को हम लोगों ने बेचा था सेवेंटी फोर में। सेल एट फिफ्टीन जब वापस फिर से आया तो उसको उसमें रिपीट हम लोगों ने री एंट्री की थी, उसका भी ये वीडियो इधर है। और जब हम लोगों ने उसको सेल किया था तभी भी हम लोगों ने वीडियो बना के ऑलरेडी डिस्क्राइब कर दिया। काफ़ी वीडियोस हम लोग अपलोड रेगुलर बेसिस पे हो रहे हैं। अगर अब तक आपने ये पैसा बचाने वाला और पैसा बढ़ाने वाला चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा रिक्वेस्ट है ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एंड में आप इसको लाइक कर सकते हैं। अगर कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछे तो मैं ज़रूर से जवाब देता हूं। चलिए वीडियो को कर, करते हैं शुरू। आज बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में करीब डेढ़ डेढ़ परसेंट की गिरावट देखी गई दिन भर और मार्केट डाउन ही रहा क्योंकि आज एक्सपायरी थी और आज करीब करीब पंद्रह से ज़्यादा स्टॉक्स में आज रिजल्ट था, रिजल्ट डे था, अप एंड डाउन बहुत रहा है, फिर भी माइनस पाँच सौ पैंतीस माइनस मार्केट डाउन रहा है। जैसे हम लोगों ने डिस्कस ऑलरेडी कर दिया है कि फिफ्टी थाउजेंड का माइलस्टोन होता है, वहाँ से करीब करीब four four to seven percent का करेक्शन, हेल्थी करेक्शन होता है और धीरे धीरे वही हो रहा है। इतना फास्ट आएगा ये समझ में नहीं आया, आया लेकिन आगे जो इवेंट है, बजट का इवेंट है, तो हर बार आ, मैंने फेसबुक पेज पे भी अपलोड किया था कि लास्ट फाइव टू सिक्स टाइम्स जब भी बजट रहता है तो ये मार्केट डाउन ही रहता है। और जो कल से और आज जो आई है उसमें मुझे डाउट हो रहा है कि कुछ मार्केट बजट में ऐसा होने वाला है जो मार्केट में न्यूज़ लीक हो गई है और बड़े इन्वेस्टर्स इसमें काफ़ी सेलिंग कर रहे हैं। अगर हम लोग टॉप गेनर्स में आज देखें तो बी ई पी एल है, कोई दिग्गज जो बड़े बड़े हैं उसमें नहीं दिखाई दे रहे हैं। सरप्राइजिंगली कई ऐसी कंपनियां हैं जो इसमें है। लूजर्स में देखिए bank of Baroda top losers में आ गया है, उसके नंबर्स अच्छे हैं, फिर भी इसको वापस से बाई किया जा सकता है। हमारे पोर्टफोलियो में है, स्टडी पोर्टफोलियो में, तो इसके लिए अलग से वीडियो बनाएंगे, उसके लेवल्स भी हम लोग देखेंगे।
आज एनएसई के साइट साइट पे आइए, हम लोग चेक करते हैं एक्टिविटी एफएफआई और डीआई की क्या है। देखिए एफएफआई में ट्वेंटी आज आज के डेटा अपडेट हो गए हैं, उन लोगों ने बाई किया है eight thousand four hundred ninety three का, सेल किया है twelve thousand two hundred and six, three thousand seven hundred and twelve का टोटल उन लोगों ने सेल किया है। फर्स्ट टाइम इतना बड़ा फिगर्स आ रहे हैं। डीआईए ने भी जम के आज माल बाई किया था six thousand three hundred fifty one का, उन्होंने बेचा four thousand six hundred fourteen का, सामने वो घर पे माल लेके गए one thousand seven hundred thirty eight का। ये ठीक है क्योंकि जब से डे वन जनवरी का था मैं तब से आपको बता रहा हूँ कि D I continuously buying selling mode में है और ये एफ एफ आई जो है कंटिन्यूस बाइंग मोड में है, तो ये पूरा रिवर्स हो गया है। अगर हम पूरा मंथली डेटा एफएफआई का अगर हम लोग देखें तो डे वन से देखिए उन लोगों ने कंटिन्यूस नवंबर से बाई करते आए हैं। सभी जगह पे उन लोगों ने फोर्थ जान का देखो अठारह सौ फोर्टी थ्री का उन लोगों ने बाई किया है, एट जान को तो सिक्स थाउजेंड का बाई किया है, इलेवन को थ्री थाउजेंड का, पूरा ग्रीन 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 जो दिखाई दे रहा है। ट्वेंटी सेकेंड जनवरी से उन लोगों ने सेलिंग शुरू किया है और धीरे धीरे six thousand five hundred seven thousand, लेकिन ट्वेंटी सेवन से उन लोगों ने बढ़ा दिया। आज डबल हो गया उनका सेलिंग, तो काफ़ी सेलिंग प्रेशर एफएफआई, क्योंकि अभी उन लोगों के पास काफ़ी माल होगा और सभी ऑलमोस्ट प्रॉफिट में होगा तो वो लोग बेच भी रहे हैं। सामने अगर डीआई का हम लोग डेटा देखें डे वन से, तो ये हम लोग जनवरी की बात कर रहे हैं तो स्टार्टिंग से ही ऑलमोस्ट अगर जा, जनवरी छोड़ फर्स्ट जान छोड़ दे तो उसके बाद कंटिन्यूसली 500, 700, 300 वो लोग two thousand three hundred, two thousand six hundred बहुत सारा माल ये लोगों ने बेच के बैठे हैं। उन लोगों के पास काफ़ी कैश पड़ा होगा, तो देखिए ये यहाँ से उन लोगों ने भी अगर दो दिन में काफ़ी मार्केट करेक्ट हुआ है तो बाइंग शुरू हो गए हुए। रिलायंस जैसा स्टॉक जो है करीब करीब twelve percent last seven days में नीचे आ गया है, तो उसमें भी काफ़ी अच्छी बाइंग हो रही है। देखिए हम लोगों ने रिलायंस के बारे में भी यहाँ क्लियर कट बताया था, सेम वही पैटर्न पे रिलायंस चल रहा है। मैंने बताया था सिक्सटीन थाउजेंड और सेवेंटी थाउजेंड तक मार्केट ड्रैग हो सकता है। एटीन आज देखिए कहाँ आ गया। आज हम जिस स्टॉक के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है O N G C. O N G C में हम लोगों ने पहले सेवेंटी नाइन में बाई किया था और ये पुरानी स्ट्रेटेजी है, हम लोगों ने सेवेंटी नाइन में बाई किया था, वन ज़ीरो थ्री में हम लोगों ने उसको बेच दिया था। ट्वेंटी परसेंट के करीब करीब बीस रुपये की मेरी वो स्ट्रेटेजी थी। तो अगर हम लोग देखें तो अभी जो नाइन्टी के अराउंड घूम रहा है तो वो एटी सिक्स का लेवल जो है फर्स्ट सपोर्ट, तो अगर 86 और 84 जो फर्स्ट सपोर्ट आता है एटी के अराउंड ही आ रहा है, सेवेंटी एट बता रहा है। इतना मुझे अभी नहीं लग रहा इतना ड्रैग होए, क्योंकि उसमें अभी मोमेंटम बहुत स्लो हो गया है। जब वो परचेज़ हुआ था तो काफ़ी वॉल्यूम्स के साथ परचेज़ हुआ था, वन ज़ीरो फाइव टच किया था, फिर से एटी सिक्स आया और फिर से वन ज़ीरो सेवन। देखिए अब ये अगर वो एटी सिक्स ब्रेक नहीं कर रहा है और आज भी दो दिन में काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है और नहीं ब्रेक हो रहा, एक और कैंडल ग्रीन बन गई है, तो यहाँ से रिटर्न होने के पूरे पूरे चांसेस है। हम लोगों ने एटी नाइन के अराउंड परचेज शुरू कर दिया है, आज भी परचेज किया है। तो हमारी ये स्ट्रेटेजी यहाँ से एटी नाइन रुपीज़ से ही बनेगी और ये टाइम हम लोग इसको बेचेंगे वन ज़ीरो नाइन के करीब बेचेंगे, करीब वन एक लाख का प्रॉफिट मिले ऐसा कुछ टारगेट करके हम लोग चल रहे हैं। तो अगर पाँच फाइव थाउजेंड अगर सेट्स अगर परचेज एटी नाइन में हो रहा है तो four lakh forty five thousand का इन्वेस्टमेंट होगा। वन ज़ीरो नाइन में बेचेंगे तो एक लाख मिलने के बाद फाइव लाख फोर्टी फाइव हो गए। इससे पहले भी जो हम हमारे पास एक लाख बीस हज़ार है, जो प्रॉफिट मिलता है उसको मैंने तीन साल के लिए हम लोग लॉकिंग में दूसरे अकाउंट में डाल देते हैं, ताकि आपका जो प्रॉफिट है वो बचा रहे और तीन साल के लिए लॉन्ग टर्म के लिए भी चला जाए। यही मेरी स्ट्रेटेजी रहती है कि अगर स्टॉक को स्टडी करो लंबे टाइम पे, उसका टारगेट निकाल दो। ये बड़े ब्रोकरेजेस हाउस हाउस हैं, ऑलरेडी टारगेट दे चुके हैं वन ज़ीरो टेन, वन थ्री फोर और वन सिक्स सेवन। तो जब भी नीचे जाता है तो हम लोग उसको बाई करते हैं और ऊपर जाता है तो सेल कर देते हैं और जो प्रॉफिट होता है उसको लंबे टाइम के लिए साइड ट्रैक कर देते हैं। ये पूरा पोर्टफोलियो फरवरी में मैं स्टडी पोर्टफोलियो और मॉडल पोर्टफोलियो 2021 शेयर करने वाला हूँ। इतना जब तक जो जितने भी वीडियोस बन गए हैं उसमें कोई क्या लेवल्स है, प्रॉफिट और लॉस कितने हैं, माइनस मार्केट में भी उसके बारे में भी हम लोग पूरा डिस्कस करेंगे। तो इसके लिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोगों के पास वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए। तो ये आज 28 को हम लोगों ने ये शुरू कर दिया है 89 में परचेज। इससे जितने भी कम प्राइस में मिले, आज करीब करीब 1000 के अराउंड शेयर्स बाय हो गए हैं। मैं वन शॉट में बाय नहीं करता हूँ। तो एक और कोट मैं आपको बता देता हूँ कि only buy something that you don't be you you would be perfectly happy to hold if the market shut down for the ten years. दस साल के लिए अगर मार्केट बंद हो जाए तो आराम से ये वो पैसे की और वो स्टॉक में आप बिल्कुल चिंता नहीं करें, आपको इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो ONGC में मेरा वही नज़रिया है। और अगेन मैं आपको बता दूं कि ये मेरा डिस्क्लेमर है कि एजुकेशनल वीडियो है, आप इसको पेपर ट्रेडिंग करें, आप पहले स्टडी करें मैं क्या बोलता हूँ। अगर बात समझ में आती है तो आप खुद की स्ट्रेटेजी बनाइए, आपके कंसल्ट कीजिए एडवाइज़र को और आप बाद में ही आप उसको परचेज और सेल कीजिए। नॉर्थ पिल NorthPOLE Wealth में ऐसे कई और वीडियोस आने वाले हैं, तो हमारे साथ बने रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, नीचे thank you लीजिए कमेंट बॉक्स में, तो मुझे क्लियर कट समझ में आया आप, आपको अच्छा लग रहा है।
तो बने रहिए मार्केट में और पैसा बनाते रहिए। Thank you very much.